तो दोस्तों अगर आपने अभी दग हमारे चनल को सब्सक्राइब दीगा तो सबसे पहले हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लीजिगा और साथ में बैल आइकन को भी दबा देना ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं तो आपके सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुँच हे दोस्तों तो कैसे हो आप सब आज की वीडियो में मैं आपको रेड्मी 5 यूजर्स वालों के लिए वीडियो बनाई है कि रेड्मी 5 में MI 10 का स्टेवल अपडेट कब आएगा और किन किन फीचर्स के साथ आएगा पोट्रेट मोड मिलेगा या नहीं औरियो मिलेगा या नही तो सारी बाते जानने के लिए वीडियो को शुरूष है इन तक देखना वीडियो काफी important है और काफी मज़ेदार है तो सारे डाउट आपके clear हो जाएंगे Redmi 5 अगर आपके पास Redmi 5 डिवाइज है तो सारे डाउट clear हो जाएंगे कि MI 10 stable अपडेट कम मिलेगा क्या फीचर्स आ पर आप अपडेटर में जाके आपके में MIUI 10 का MIUI 10 का stable नहीं होगा अभी MIUI 9.6.3.0 होगा तो अब इसके बाद डाइरेक्ट ली आपको MIUI 10 का stable update देखने को मिलेगा आपके phone में और Redmi 5 में तो दोस्तो अब वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस date को मिलेगा और क्या-क्या features आने वाले हैं तो चलिए हम लोग start करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको दखा देता हूँ second batch के device को तो device आते हैं second batch में Mi Note 3, Mi 5S, Mi 5S Plus, Mi Max, Mi Max Prime, Mi Max 2 Redmi Note 4, Redmi Note 4X, Redmi 4, Redmi 4A, Redmi 5A, Redmi 5A, Redmi Y1, Redmi Y1 Lite इतनी सारे device हैं जो कि second batch में आते हैं और second आज की इस वीडियो में हम लोग Redmi 5 device के बारे में बात करेंगी इससे पहले वाली वीडियो में मैंने Redmi Note 4 के users वालों के लिए वीडियो बनाई है आप description में मैंने link दे रखी है और card icon में भी दे रखी है वीडियो आप जाके देख सकतो Redmi Note 4 users और दोस्तों बात की जाए Redmi 5 में MIUI 10 का stable update काव आएगा तो यहाँ पर देख सकतो आप ब्लोग date जो की बताईए जा रही है रिलीज ट्यूरिंग मिड अक्टूबर मनलब आपको 15 से 20 अक्टूबर तक आपको अपने Redmi 5 डिवाइस में MIUI 10 का stable update देखने को मिलेगा आप चेक करती जाएए कि आपके मैं काप तक आने वाला है क्योंकि अगर आप एक बार निकल जाएगा तो आपको एक से दो हपते वेट करना होगा फिर आप की मैं दोबारा आएगा सबसे पहले बात की जाएए कि सबसे पहले आपकी डिवाइस में आने वाला है तो दोस्तों अब बात की जाएए और और फीचर्स के आपके मैं पोर्ट्रेड मोड आएगा के नहीं तो दोस्तों यहाँ पर शुरू के अपडेट में पोर्ट्रेड मोड आना मुश्किल है आगे आ सकता है पोर्ट्रेड मोड हाँ आगे आ सकता है पोर्ट्रेड मोड लेकिन शुरू में MI10 के स्टेबल अपडे होगा तो आपके मैं MI10 का stable update की साथ portrait mode back में front में दोनों में ही आएगा और दोस्तो अब बात की जाए Oreo update क्या आपको Oreo update भी मिलेगा हाँ आपको Oreo update भी मिलेगा है आपके Redmi 5 devices में आपके Redmi 5 devices में भी आपको Oreo का update देखने को मिलेगा लेकिन अभी नहीं मिलेगा आपका Oreo update शुरू में मलब जैसे आपको portrait mode मिलेगा वैसे ही आपको जो है मिल सकता है Oreo का update तो दोस्तो आई होब कि आपके सारे doubt clear हो गए होंगे तो दोस्तो यहाँ पर अभी आपका nugget में update होगा और दोस्तो यहाँ पर बात की जाए आपके और अब बात की जाए दोस्तो क्या आपके में Face Unlock आएगा के नहीं दोस्तो देख सकते हो Face Unlock कहना मुश्किल है क्योंकि मान के चलो आपके में Face Unlock नहीं आएगा MIA 10 के साथ हाँ Face Unlock अभी नहीं आएगा आगे चलके आ सकता है लेकिन अभी Face Unlock के बारे में कुछ भी Confirm नहीं हुआ है तो दोस्तो आई होग कि आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे और दोस्तो वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक कीजे और चैनल को सब्सक्राइब कीजे अगर आपको अपने डिवाइस की कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट करके बताओ तो मैं उस डिवाइस की फुल वीडियो बनाओगा तो फिर वेल देगली नेक्स वीडियो में टेक क्यार बाई